आज ही के दिन मौर्य वंश का अंत हुआ था, इसलिए मैंने सोचा क्यों न आप लोगों को मौर्य वंश का संक्षिप्त में हिस्ट्री बता दूं। और ये वो ऐतिहासिक जगह है, इसी जगह पर मौर्य वंश का जो है इतिहास मिटा, यानी मौर्य वंश का अंत हुआ। मैं थोड़ा मौर्य वंश का शुरुआत से बता देना चाहता हूँ। मौर्य वंश के संस्थापक महान सम्राट चंद्रगुप्त मौर्य हुए, उनके बाद बिंदुसार हुए, उनके बाद महान सम्राट अशोक हुए, उनके बाद जो राजा हुए उनका नाम कुणाल हुआ, उनके बाद जो राजा हुए दशरथ मौर्य हुए, उनके बाद जो राजा हुए संप्रति हुए, उनके बाद जो राजा हुए वो शाली शुक्ल हुए, उनके बाद जो राजा हुए देववर्मन हुए, उनके बाद जो राजा हुए वो शतधन्वा हुए, उनके बाद जो सबसे लास्ट का राजा हुए, सबसे अंतिम राजा हुए, उनका नाम बृहद्रथ। बृहद्रथ को ही उन्हीं के सेनापति ने पीछे से वार करके उनका हत्या कर दिया था। थोड़ा सा मैं और पीछे चलता हूँ, बैक में बताता हूँ। मौर्य वंश के तीसरे राजा जो महान सम्राट अशोक थे, वो kaling youddh जीते थे। kaling youddh में लाखों लोग मारे गए थे और उस kaling youddh में लाखों लोग को मरे हुए देख करके महान सम्राट अशोक के हृदय परिवर्तन हो जाता है और वो ये सोचते हैं कि हम अपना साम्राज्य विस्तारित करने के लिए लाखों लोगों को मार रहे हैं, इसलिए उन्होंने अपना हृदय परिवर्तन किया और अपना शस्त्र रख दिए और लोगों को हत्या करने पर रोक लगा दिए, लोगों को मारना भी बंद कर दिए। लेकिन महान सम्राट अशोक जिस दिन kaling youddh जीते थे उस दिन वो विजय दिवस के रूप में मनाने लगे और उस दिन अपना शौर्य प्रदर्शन करते थे, यानी कि शक्ति प्रदर्शन। सेना का परेड होता था और एक मैदान को चयनित किए। सेना बहुत ही अच्छे तरीके से सजाया जाता था। रथ सवार सेना, घुड़सवार सेना, हाथी दल सेना, बहुत सारे सेना थे, पैदल सेना, सभी सेना को सजाया जाता था। वो यही मैदान है जिस मैदान पर मैं खड़ा हूँ। इसी मैदान पर सभी सेना को सजाया जाता था, पूरा चारों तरफ से। सभी सेना को अलग-अलग, पैदल सेना अलग सजते थे, उसके बाद घुड़सवार सेना अलग कतार में रहते थे, रथ सवार सेना अलग कतार में रहते थे। सभी सेनाओं को बहुत ही अच्छे तरीके से सजाया जाता था और सेना का शौर्य प्रदर्शन किया जाता था, यानी कि शक्ति प्रदर्शन किया जाता था। लेकिन जितने भी राजा हुए, मौर्य वंश के जो भी राजा हुए सम्राट अशोक के बाद, सभी लोग सेना प्रदर्शन करते थे वही vijay diwas के दिन। मौर्य वंश के अंतिम राजा बृहद्रथ जब इसी मैदान में, जिसका आज नाम है गांधी मैदान, यहाँ पर जब शौर्य प्रदर्शन कर रहे थे, शक्ति प्रदर्शन करने के लिए आए, तब उन्हीं के सेनापति पुष्यमित्र शुंग ने पीछे से वार करके हत्या कर देता है और वहीं मौर्य वंश का अंत हो जाता है। इस तरीके से मौर्य वंश के 10 राजा पाटलिपुत्र के धरती, जिसको मगध कहा जाता है, यहाँ पर शासन किए। पूरी दुनिया में इकलौता एक ऐसा वंश है जो लगातार एक सौ उनचालीस वर्षों तक इस धरती पर शासन किए और लोगों को बीच में बहुत अच्छा शासन व्यवस्था बनाए रखे। उम्मीद है कि आप लोगों को इस वीडियो से थोड़ी सी जानकारी मिल पाई होगी। आप देख रहे थे CKTV India News, chitranjan kushwaha के साथ। नमस्कार, जय हिंद।